कि झारखंड एसएससी के द्वारा जो भी प्रतियोगिता परीक्षा होने वाला है, यानी JSSC के जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं उसका एग्जाम कैलेंडर को लेकर अगर आप देखेंगे तो JSSC के साइट में एग्जाम कैलेंडर अपडेट कर दिया गया है 23-24 वर्ष का। तो इसमें हम देखेंगे कि झारखंड में जो भी प्रतियोगिता परीक्षाएं होने वाली है, चाहे वो नगरपालिका हो, सीजीएल हो, पीजीटी हो और भी जो भी एलडीसी का एग्जाम हो, सारे एग्जाम का जो कैलेंडर है दोस्तों वो जारी किया गया है। तो यहाँ पे व्हाट्स न्यू सेक्शन में जाके दोस्तों आप देख सकते हैं एग्जाम कैलेंडर 23-24। आइए दोस्तों इस कैलेंडर को देखते हैं जिसमें आप सभी का जो परीक्षा की संभावित जो तिथि है वो कब है। इसमें देख सकते हैं दोस्तों कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के आगामी परीक्षाओं का कैलेंडर जो कि वर्ष 23 से 24, इसमें बहुत से एग्जाम्स है दोस्तों जो डेट एक्सटेंड कर दिया गया, यानी जो 23 में होने वाला था वो 24 तक चला गया है। ठीक है, तो इसमें अगर देखेंगे, देखिए पहला जो है झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा जो कि सीबीटी ऑनलाइन मोड में होगा दोस्तों, और ये परीक्षा आयोजन की संभावित जो तिथि है ये 27, यानी इसमें अगर देखेंगे तो ये परीक्षा एक तरह से हो चुका है और कुछ है जो खत्म हो जाएगा कल परसों में। ठीक है, 12 तारीख है, 12/8 तक। ठीक है, इसका जो परीक्षा फल संभावित तिथि दिया है अक्टूबर 2023 के द्वितीय सप्ताह में। दूसरा देख सकते हैं स्नातकोत्तर यानी पीजीटी एग्जाम की बात करें, ये भी सीबीटी मोड पे होगा और इसमें अगर देखेंगे तो 18/8/2023 से यानी 18 अगस्त से लेकर 10 सितंबर के बीच इसका संभावित तिथि है और रिजल्ट आउट होगा नवंबर 2023 के फर्स्ट वीक में। अब देखिए जो डिप्लोमा का एग्जाम था, जेई वाला एग्जाम, ये भी दोस्तों सीबीटी मोड पे होगा, सारा का सीबीटी मोड में देख सकते हैं। ये कब होगा, 2 सितंबर से। ठीक है, 2 सितंबर से अगर देखेंगे तो 20 अक्टूबर, ठीक है, संभावित तिथि जारी किया गया है और दिसंबर 2023 के लास्ट वीक में इसका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे सीजीएल सामान्य स्नातक योग्यता आधारित संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, सीजीएल का जो डेट है दोस्तों एज इट इज सेम रखा गया है। देखिए यहाँ पे इसीलिए कंफ्यूजन में न रहें, हम पहले भी बता चुके हैं। देखिए 14 से 15 अक्टूबर वही डेट रखा गया है दोस्तों और इसका दिसंबर 2023 के थर्ड वीक में इसका रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा। ठीक है, पहले भी बताया था कि सीजीएल अगर देखेंगे तो इसका एग्जाम का जो डेट है दोस्तों पहले भी वही था, अभी भी वही रखा गया है। ठीक है, अब आते हैं नगरपालिका वाला। देखिए नगरपालिका की बात करें तो दोस्तों देखिए सीजीएल ओएमआर बेस्ड होगा दोस्तों, नगरपालिका भी आपका ओएमआर यानी ऑफलाइन मोड में एग्जाम होगा। नगरपालिका की बात करें तो ये 29/10/2023 को इसका एग्जाम लिया जाएगा, दिसंबर 2023 के लास्ट वीक में इसका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। एक्साइज कांस्टेबल लंबे अरसे से बहुत से कैंडिडेट है दोस्तों, देखिए इसका भी एग्जाम जो होगा ऑफलाइन मोड में होगा ओएमआर, और शारीरिक दक्षता परीक्षण सितंबर 2023 से नवंबर 2023 के बीच आपका आपका क्या होगा, फिजिकल टेस्ट पहले जो होगा, और लिखित परीक्षा दिसंबर 2023 के द्वितीय सप्ताह में आपका रिटर्न एग्जाम लिया जाएगा और जनवरी 2024 के सेकेंड वीक में आपका रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा। इसीलिए एक्साइज कांस्टेबल वाले जितने भी स्टूडेंट हैं दोस्तों, सभी को क्लियर कर लीजिए कि सितंबर से आपका फिजिकल टेस्ट होगा। सितंबर से नवंबर तक आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद दिसंबर में आपका रिटन एग्जाम होगा और जनवरी 2023-24 में आपका सेकेंड वीक में रिजल्ट आउट अनाउंस किया जाएगा। अब आता है सातवां नंबर, औद्योगिक प्रशिक्षण सेवा जो है दोस्तों, ये सीबीटी मोड ऑनलाइन पे होगा और ये देख सकते हैं पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस से लेकर सत्रह बारह दो हज़ार तेईस यानी दिसंबर चला जाएगा दोस्तों। जनवरी 24 में इसका अंतिम लास्ट वीक में रिजल्ट आएगा। मैट्रिक स्तरीय जो प्रतियोगिता परीक्षा है ये ओ एम आर बेस्ड पे होगा और इसका देख सकते हैं अट्ठाईस दस दो हज़ार तेईस में संभावित तिथि रखा गया है। जनवरी 2024 के फर्स्ट वीक में इसका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें तो और यानी टोटल 12 एग्जाम का कैलेंडर जारी किया गया है, जिसमें देख सकते हैं 9 नंबर झारखंड प्रारंभिक प्रशिक्षित शिक्षक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा सीबीटी मोड में होगा दोस्तों। ये देख सकते हैं नवंबर 2023 के द्वितीय सप्ताह में होगा, जनवरी 2024 के फर्स्ट वीक में प्रथम सप्ताह में इसका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं दसवां नंबर जो झारखंड स्नातक तकनीकी यानी दोस्तों जो टेक्निकल सीजीएल की वैकेंसीज है, ठीक है, उसका देखिए सीबीटी मोड में इसका एग्जाम लिया जाएगा और ये आपका कैलेंडर जो एडवर्टाइजमेंट आएगा अगस्त 2023 के द्वितीय सप्ताह में संभावित है, यानी अगर देखेंगे तो इस वीक में आपका, आपका इसका एडवर्टाइजमेंट आ जाना चाहिए। नवंबर 2023 के तृतीय सप्ताह में एग्जाम लिया जाएगा और जनवरी 2024 के तृतीय सप्ताह में इसका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। ग्यारहवां नंबर महिला पर्यवेक्षक वाला अगर देखेंगे, जिसमें से महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग, इसका भी नोटिफिकेशन आएगा दोस्तों अगस्त 2023 के द्वितीय सप्ताह में इसका एक नोटिफिकेशन आएगा, ओएमआर बेस पे एग्जाम होगा। नवंबर 2023 में के थर्ड वीक में इसका भी आपका एग्जाम लिया जाएगा और दिसंबर 2023 के अंतिम सप्ताह में इसका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। और एलडीसी यानी जो आप लोग पहले से बता रहे थे कि एलडीसी हिंदी टंकन वाला, तो देखिए इन लोगों का भी नोटिफिकेशन कब आएगा, अगस्त 2023 के थर्ड वीक में, यानी इसी महीना आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा दोस्तों, एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। और नवंबर 2023 के अंतिम सप्ताह में आपका एग्जाम लिया जाएगा, जनवरी 2023 24 में अंतिम सप्ताह में आपका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। देख सकते हैं ये है कंप्यूटर ज्ञान एवं कंप्यूटर में हिंदी टंकन अर्हता धारक पद हेतु संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023। बहुत से लोग पहले भी फॉर्म भर चुके हैं तो वो लोग को फिर यहाँ से एक अपडेशंस मिलेगा। और इसके बाद तो ये रहा दोस्तों JSSC के तरफ से जो कैलेंडर जारी किया गया है। अगर देखेंगे JSSC ये कैलेंडर है वर्ष 2023 से 24, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों JSSC की तरफ से जो कैलेंडर जारी किया गया उसके बारे में बताएं। इस प्रकार के और भी जो अपडेट होगा JSSC से जुड़ी तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। Thank you.